क्या bajrangi bhaijaan बाहुबली 2 का रिकॉर्ड तोड़ देगी? जी हां दोस्तों, अगर जिस प्रकार से इस फिल्म को BOX OFFICE पर पसंद किया जा रहा है, इन सारे आंकड़ों को देखते हुए माना जा रहा है कि ये फिल्म जापान में बाहुबली 2 का रिकॉर्ड तोड़ देगी, क्योंकि सबसे बड़ी बात है इस फिल्म की कहानी। इस फिल्म की कहानी में एक ऐसी कहानी को बुना गया है जहां पर दो देशों के प्रेम को एक साथ दिखाने की कोशिश की गई है और खास करके जापान की जो संस्कृति है और जो भारत की संस्कृति है, इन दोनों की संस्कृति किन्हीं बिंदुओं पर मिलती है और इसीलिए जापान के लोग भारतीय सिनेमा को देखना बहुत पसंद करते हैं। खास करके bajrangi bhaijaan में हनुमान जी की बात की गई है, वो लोग लॉर्ड मंकी के नाम से उसे वहां पर जानते हैं और यही कारण है कि लोगों की डिमांड को देखते हुए कबीर खान ने जापान में bajrangi bhaijaan को रिलीज कर दिया गया है। जब बाहुबली रिलीज हुई थी तो लोगों ने उसे काफी पसंद किया था, लेकिन bajrangi bhaijaan को रिलीज होने में वहां काफी समय लगा। लेकिन अब ये देखना दिलचस्प होगा कि bajrangi bhaijaan क्या बाहुबली 2 का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी या नहीं। आइए हम बात करते हैं कि जापान में किन-किन भारतीय फिल्मों को रिलीज किया गया है। बाहुबली 2 और आमिर खान की पीके, धूम 3, शाहरुख खान की रावण और फिर आमिर खान की थ्री इडियट, फिर श्रीदेवी की इंग्लिश विंग्लिश। ये सारी फिल्में जापान में BOX OFFICE पर बहुत अच्छा कलेक्शन किया था, क्योंकि इन सारी फिल्मों की जो कहानी थी बहुत ही अच्छी थी। और सबसे बड़ी बात जो बाहुबली थी, जो बाहुबली की कहानी थी वो हमारी महाकथाओं से ली गई थी, इसलिए जापान में इसे बहुत ज्यादा पसंद किया गया था। और अगर पीके की बात करते हैं तो पीके में एक ऐसे एलियन को दिखाया गया था जो भारतीय संस्कृति को किस प्रकार से और किन दृष्टिकोण से लेता है और आलोचनात्मक उसकी व्याख्या करता है। और धूम 3 तो पूछो मत, धूम 3 वहां पर इसलिए रिलीज हुई थी क्योंकि धूम 3 में आमिर खान ने सर्कस के बीच एक जीवन को दिखाया है और इस प्रकार के जीवन को देखना यानी कि पुरानी संस्कृति को देखना जापान में हमेशा एक परंपरा रही है। वहां आज भी पुरानी संस्कृतियों की बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट है।
और दूसरा, रावण को वहां पर क्यों रिलीज किया गया है? क्योंकि जापान में वीडियो गेम बहुत ज्यादा खेले जाते हैं और रावण को इसीलिए वहां पर रिलीज किया गया। और थ्री इडियट्स इसको क्यों रिलीज किया गया है? सबसे बड़ी बात, जापान के लोग हमेशा मनोरंजन का स्वागत करते हैं और थ्री इडियट्स की जो कहानी है वो अपने आप में बहुत कुछ बयां तो करती ही करती है, लेकिन सबसे ज्यादा मनोरंजन करती है। इस फिल्म को जो बनाने वाले डायरेक्टर थे राजकुमार हिरानी, उन्होंने इस प्रकार से पेश किया है कि आप शुरू से अंत तक इस फिल्म को देखते रह जाएंगे। और सबसे बड़ी बात, इस फिल्म के नायक आमिर खान ने लाजवाब अभिनय किया था। फिर इसके बाद आई जो श्रीदेवी की फिल्म थी इंग्लिश बिंग्लिश, ये भी जापान में ताबड़तोड़ कमाई की है। अब सबसे बड़ा प्रश्न यह है कि जापान में भारतीय फिल्मों को क्यों देखा जाता है? इसका एक बड़ा कारण यह है कि जिन भारतीय फिल्मों में भारतीय संस्कृति को दिखाया जाता है, भारतीय इतिहास को दिखाया जाता है और भारत में विद्यमान परंपराओं को दिखाया जाता है, यहाँ के रीति रिवाज को दिखाया जाता है, उन फिल्मों को जापानी लोग ज़्यादा देखना पसंद करते हैं। आखिरकार जापान में बॉलीवुड का बाजार क्यों बनता जा रहा है? आखिरकार क्यों कहा जा रहा है कि जापान भारतीय सिनेमा का एक बहुत अच्छा बाजार है? सबसे बड़ा कारण, अगर आप इतिहास को उठा करके देखते हैं तो जब हमारे देश में बुद्धिज्म था, उसी समय से जापानीज लोगों का लगाव हमारे धर्मों की तरफ था, हमारी संस्कृति से था। यही कारण है कि आज भी जापानी लोग भारत में आकर के बसना चाहते हैं, बल्कि मैं ये कहना चाहता हूं कि भारत में आकर शादी करना चाहते हैं। जब हमारे जो सांस्कृतिक जो एलिमेंट्स हैं और उनके जो सांस्कृतिक एलिमेंट्स हैं, दोनों में एक मिलन होता है और जब मिलन होता है तो दो संस्कृतियों के बीच संगम होता है और उस संगम से जन्म होता है रिश्ते का। और यही वजह है कि जापानी लोग भारतीय फिल्मों को देखना पसंद करते हैं और खास करके वो लोग उन फिल्मों को देखना पसंद करते हैं जिनमें मारधाड़ ना हो, उन फिल्मों को देखना पसंद करते हैं जिनमें एक मैसेज हो। यही कारण था कि भारत की जो जो फिल्में जापान में रिलीज की गई थी, ये इस बात का खास ध्यान दिया गया था कि उन फिल्मों में मारधाड़ ना हो, मनोरंजन को ज्यादा महत्व दिया गया हो। तो दोस्तों, मैं आपको बता देना चाहता हूं, सलमान खान की पहली 300 करोड़ फिल्म bajrangi bhaijaan थी, जिसने BOX OFFICE पर 321 करोड़ रुपए का बिजनेस किया था। और ये फिल्म सबसे पहले सुपरस्टार आमिर खान को ऑफर की गई थी। फिर आमिर खान ने इस फिल्म को करने से मना कर दिया।
फिर बाद में पहुंची हमारे भाईजान के पास। भाईजान ने स्क्रिप्ट को पढ़ा, फिर उन्होंने सोचा, फिर उन्होंने कहा नहीं ओके it's okay, और उन्होंने इस फिल्म को करने के लिए हाँ कर दिया। और सबसे बड़ी बात, bajrangi bhaijaan और बाहुबली 2 का क्या कनेक्शन है? bajrangi bhaijaan और बाहुबली 2 के राइटर सेम थे, के बी विजय प्रसाद, यानी कि एस एस राजामौली के पिताजी। इन्होंने ही इन दोनों फिल्मों का लेखन किया था। यही वजह है कि ये दोनों फिल्मों की कहानी अपने आप में लाजवाब है। इन दोनों फिल्मों को आप उठा करके देखेंगे तो प्रेम की बातें, परिवार की बातें, रिश्तों की बातें, भावनाओं की बातें, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। और आइए बात करते हैं कि bajrangi bhaijaan में ऐसी क्या खास बात है जो इसे जापान में रिलीज किया जा रहा है। सबसे पहली बात कि जो bajrangi bhaijaan है, इसका जो हीरो है यानी कि पवन, इसमें salman khan का नाम पवन होता है और हमारे बजरंग बली जी का नाम भी पवन होता है। अब देखिए इस फिल्म को लिखने वाले लेखक ने कितनी चालाकी से salman khan को बजरंग बली बना दिया। अब बजरंग बली कौन थे? बजरंग बली वो थे जिनका जिक्र आपको रामायण में मिलेगा और रामचरित मानस में मिलेगा। बजरंग बली वो इंसान थे जिन्होंने सीता को खोज निकाला था और इस फिल्म में हमारे पवन साहब salman khan भी एक लड़की को उसके देश, उसके वतन इतने संघर्षों के बावजूद किस प्रकार से पहुंचाते हैं, इस कहानी को दिखाया गया है। एक प्रकार से यह कह सकते हैं कि इस फिल्म के लेखक ने रामायण के उस प्रसंग का एडाप्टेशन किया था जिसका नाम उन्होंने रख दिया bajrangi bhaijaan. देखिए, जब हनुमान सीता की खोज में श्रीलंका की ओर जाते हैं तो जिन जिन चीजों से वो गुजरते हैं उसी प्रकार की कठिनाइयों को salman khan को भी झेलना पड़ता है bajrangi bhaijaan में। बस थोड़ा सा अंतर कर दिया गया है, लेकिन अगर ध्यान से आप रामायण को पढ़ें और bajrangi bhaijaan की स्टोरी को देखें तो दोनों के बीच एक समानता है।
एक प्रकार से यह कह सकते हैं कि salman khan को बजरंगबली के रूप में विजय प्रसाद ने अपनी लेखनी से उतारा है। तो इसका उतारने का मेन कारण क्या था? आखिर salman khan का नाम पवन ही क्यों रखा गया, विजय क्यों नहीं रखा गया, राहुल क्यों नहीं रखा गया? इसके पीछे बहुत ही बड़ा कारण है। हमारे भारतीय संस्कृति में विद्यमान हनुमान जी, हनुमान जी का नाम पवन है। पवन नाम लेने से ही क्या हुआ ना कि लोगों के बीच ये नाम बहुत ज्यादा ही पॉपुलर हो गया। फिल्म का नाम रखा गया bajrangi bhaijaan. फिल्म का जो पहला शब्द है बजरंगी, यानी कि बजरंग बली, हर यूथ के मन में ये नाम रहता है। जब वो डरता है तो बोलता है जय हनुमान ज्ञान गुण सागर। ये जो हनुमान चालीसा है ना, हर युवक अपनी जेब में रख ले चलता है। इस प्रकार से एक प्रकार से जो लेखक थे ना, वो बहुत चालाक थे। उनकी इन दोनों फिल्मों को आप देखिए तो किस प्रकार से उन्होंने भारतीय संस्कृति के जो एलिमेंट्स हैं उनको पर्दे पर उतारा है। और मैं तो ये कहता हूं कि चालाकी नहीं बल्कि बुद्धिमानी है। जब सारी चीजें आपके भारतीय संस्कृति में मौजूद है तो उसे आप फिल्मों के माध्यम से दिखाइए, लोगों तक पहुंचाइए। वैसे भी लोग नहीं पढ़ रहे, कम से कम सिनेमा के माध्यम से तो हमारी भारतीय संस्कृति को जानेंगे। और सबसे बड़ा और कारण इस फिल्म की सिनेमेटोग्राफी लाजवाब की है और इस फिल्म की पटकथा, स्क्रीन प्ले, इन सब पर बहुत मेहनत किया गया है। और एक और मेन कारण है, आप कबीर जी को नहीं भूल सकते हैं। कबीर खान की भी मेहनत इस फिल्म के माध्यम से दिखाई देती है। तो दोस्तों, क्या ये फिल्म जापान में 1500 करोड़ तक का बिजनेस कर पाएगी या फिर बाहुबली 2 का रिकॉर्ड तोड़ देगी? ये आप हमें कमेंट करके बताइए। और दोस्तों, एक और आपसे के लिए सवाल है, क्या bajrangi bhaijaan का सीक्वल बनाना चाहिए या नहीं? अगर bajrangi bhaijaan का सीक्वल बनता है तो इसके सीक्वल में किस हीरो को लेना चाहिए, salman khan को या फिर किसी नए स्टार को?